दोस्तों, अगर आपने trading में सब कुछ यूज करके देख लिया और अभी भी आपको Losses हो रहा है और आप सोचते हो शायद मेरी स्ट्रैटेजी अच्छी नहीं है, मुझे स्ट्रैटेजी चेंज करने की जरूरत है या एक्स वाई जेड कुछ भी, तो इस वीडियो में आपको पता लगेगा क्या आप सही सोचते हो या नहीं और आपको एग्जैक्टली trading में Losses क्यों होते हैं। हे दोस्तों, मैं Akash garg स्वागत करता हूं आप सभी का अपने चैनल Step Traders पे। इस वीडियो में मैं आपको मोटा-मोटा तीन चार बातों के बारे में बताऊंगा जिसकी वजह से आपको मेनली Losses होता है trading में और उसका क्या सॉल्यूशन है, उससे कैसे आप बच सकते हो सो that आप अपने Losses मिनिमाइज कर सको। सबसे पहले तो एक बात ध्यान रखो, trading is a business. Trading को trading की तरह गैम्बलिंग की तरह मत लो, trading को बिजनेस की तरह की तरह लो कि trading एक बिजनेस है जहां पे Losses तो होंगे। अगर आप सोचोगे कि आपको लॉस ना हो, ऐसा कभी भी नहीं होने का। Losses आपको हमेशा होंगे, बस आपको उसे मैनेज करना आना चाहिए, आपको उसे मिनिमाइज करना आना चाहिए। आप सोचो Losses बिल्कुल जीरो हो जाएं, कभी नहीं होने का। अगर आप ऐसा सोचते हो, let me tell you, trading आप छोड़ दो, बिटर ट्रुथ है, trading में Losses होंगे, बस उसे मैनेज करना सीखो। आप सोचते हो Losses में ना हो, वो नहीं होने का। Trading में होंगे Losses, उसे एक्सेप्ट करना सीखो। सेकंड चीज, अगर आप सोच रहे हो कि आपकी स्ट्रैटेजी अच्छी नहीं है, शायद इसलिए आपको लॉस हो रहा है, चाहे आप कोई सी भी स्ट्रैटेजी यूज करते हो, चाहे price action, SMC, Bollinger band, indicator और मूविंग एवरेज ले लो या फिर चार्ट पैटर्न्स ले लो, सपोर्ट रेजिस्टेंस ले लो, कोई सी भी स्ट्रैटेजी आप यूज करते हो और आपको लगता है कि आपको लॉस शायद इसलिए हो रहा है कि आपकी स्ट्रैटेजी अच्छी नहीं है, लेट मी टेल यू, ये सच नहीं है। हो सकता है आपकी स्ट्रैटेजी अच्छी हो बट आपने उसे सही तरीके से सीखा ना हो, आपने उसे रिफाइन ना कराओ। होता क्या है, हम Losses हमें इसलिए होते हैं, मैंने चार दिन एक यूट्यूब पर स्ट्रैटेजी देखी, सपोर्ट रेजिस्टेंस, ट्रेड करा, लॉस हो रहा है, बेकार है। मैंने देखा प्राइस एक्शन, ट्रेड करा, बेकार है। फिर मैंने चार वीडियो देखी एसएमसी की, मैंने उस पर थोड़ा बहुत सीखा, बेकार है। उसके बाद में हम इस तरह से trading में स्ट्रैटेजी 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 चेंज करते जाते हैं और सोचते हैं कि मुझे Losses क्यों हो रहा है। दोस्त, Losses इसलिए नहीं हो रहा कि तीनों स्ट्रैटेजी बेकार है, इसलिए हो रहा है कि आप किसी भी एक स्ट्रैटेजी पे फिक्स होकर trading नहीं कर रहे हो, उसे नहीं सीख रहे हो, उसमें जो गलतियां उसे रिफाइन नहीं कर रहे हो। ब्रूस ली का एक बहुत अच्छा डायलॉग है, कोट है कि मुझे उससे डर नहीं लगता जैसे सौ किक्स मारने की प्रैक्टिस करी हो, मुझे उससे डर लगता है जो एक किक को सौ तरीके से मारने की जिसने प्रैक्टिस करी है, जिसने एक किक की प्रैक्टिस सौ बार करी, क्योंकि एक ना एक बार उसका परफेक्ट शॉट लगेगा और उसमें से पता लगेगा एग्जैक्टली क्या वो गलतियां कर रहा है। सेम इन trading, trading में आप कोई सी भी स्ट्रैटेजी ले लो, be it SMC, be it price action, be it chart patterns, whatever it is, उसमें आप जो गलतियां कर रहे हो, जो आपको Losses दे रही हैं ट्रेड्स, उस ट्रेड्स को बैठ के एनालाइज करो, क्या आपने वहां पे सब कुछ सही करा है, गलत करा है। अगर गलत करा है तो उससे रिफाइन करो। ये नहीं कि आप उस वाली स्ट्रैटेजी स्ट्रैटेजी को छोड़ के दूसरी पे शिफ्ट हो जाओ, बिल्कुल भी नहीं।
स्ट्रैटेजी सब काम करेंगी, बस वहां पे उसे रिफाइनमेंट की जरूरत है। Second and most important thing is कि हम लोग trading में आते हैं थोड़ा बहुत अपने स्टार्टिंग में फंड लेके, और अगर हमारा फंड हो जाता है खत्म, बट हमें लगता है कि यार एक बार और फंड मिल जाए बस, इस बार फंड में मैं फाड़ दूंगा, मैं trading में सीख गया हूं, मुझे सब कुछ आ गया, बस मुझे एक बार और पैसा मिल जाए तो मैं दोस्त को फोन मिलाऊंगा, भाई तेरे पास कुछ पैसे पड़े हैं, मुझे trading में इन्वेस्टमेंट करना है, मैं तुझे अगले महीने लौटा दूंगा, अगले हफ्ते लौटा दूंगा। आप सोचोगे अब तो मैं सब कुछ सीख गया trading में, अब मैं प्रॉफिट बना के ही दिखाऊंगा, और आप वहां पर कर दोगे डबल लॉस। या फिर पेटीएम खोलोगे, आप क्रेडिट कार्ड देखोगे, मुझे लोन कहाँ पे मिल रहा है, मुझे घर से पैसे मिल सकते हैं नहीं मिल सकते हैं, मैंने घर से ट्यूशन की, स्कूल की, कॉलेज की फीस कह के ले ली और वो लगा दी trading में, ये सोच के कि मैं इससे पैसा डबल करके trading की से जो मुझे प्रॉफिट होगा वो मैं वापस आता दोस्त को लौटा दूंगा, लोन चुका दूंगा, तो घर की फीस दे दूंगा, घर वाले से पैसे झूठ बोल कर ले लिए। कभी भी trading में वो पैसा मत लगाना जो आप खोने के बाद आपको दिक्कत हो। Never invest a money which you can not afford to lose, क्योंकि उसके बाद क्या होगा, इतना तो आपको पता है आपने लॉस कर दिया, उसके बाद आपके मेंटल प्रेशर होगा डेवलप। मेंटल प्रेशर कैसे, अब यार मैंने एक लाख का लॉस कर दिया, अब मुझे एक लाख की ईएमआई देनी है, मुझे अगले हफ्ते दोस्त को देना है, मुझे ट्यूशन की फीस भरनी है, मेरे पास डेली बेसिस पे इतने मैसेज आते हैं मैं आपको बता नहीं सकता, Instagram पे, ईमेल पे, सर मैंने ट्यूशन की फीस trading में लॉस कर दी, मुझे पैसे दे दो, मेरे घर वाले मुझे निकाल देंगे, मैंने क्रेडिट कार्ड की ईएमआई ले रखी है, ये हो रहा है वो हो रहा है, एंड ऑल दीज थिंग्स. कभी भी किसी का उधारी का पैसा trading में मत लगाना। आपने लगाया और अगर वो लॉस हो गया तो आपके दिमाग पर मेंटली डबल प्रेशर पड़ना शुरू हो जाएगा। आप प्रॉफिट छोड़ो, आप लॉस के इतने बड़े डेट ट्रैप में आ जाओगे, आपको पता भी नहीं लगेगा। सो, वही पैसा लगाओ जो आप लॉस कर सकते हो, खुद का पैसा कभी भी उधारी का पैसा नहीं लगाना है। इसके बाद third and most important thing is over trading. और ओवर trading में कुछ लोग सोचते हैं कि अगर मैं दिन की दस ट्रेड ले रहा हूं तो शायद ओवर trading में नहीं आता है। नहीं, आप दिन की अगर पांच ट्रेड ले रहे हो तो वो भी ओवर trading के अंदर आ सकता है, और अगर दिन की आप पचास ट्रेड ले रहे हो तो वो तो ऑब्वियसली ओवर trading में आएगा। आप अपना रूल बनाओ कि मुझे दिन में तीन परसेंट पांच परसेंट का मैक्सिमम लॉस लेना है। अब वो पांच परसेंट आप पांच ट्रेड में ले लो, एक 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 परसेंट करके, या आप पॉइंट टू फाइव के हिसाब से आप कितनी फाइव फोर ट्वेंटी ट्वेंटी ट्रेड ले लो, आप बस पांच परसेंट का रिस्क लो। अब पांच परसेंट आपके ऊपर आपको कैसे डिवाइड करना है, अब आप यहाँ पे पांच भी ले सकते हो, एक भी ले सकते हो, बीस ट्रेड भी ले सकते हो। और अगर पांच परसेंट से ऊपर का आप रिस्क ले रहे हो अपने सेट ऑफ रूल्स से ज्यादा, वो आता है ओवर trading में। अब ये आपको डिसाइड करना है कि आपका अकॉर्डिंग क्या सेट होता है। trading में ऐसा कुछ भी नहीं कि सर आप कितना लेते हो लॉस, आपका क्या डेली का वो है लॉस, ऐसा नहीं है। जो चीज मेरे लिए काम करती है जरूरी नहीं कि आपके लिए भी काम करेगी। अगर आपको trading सीखनी है, आप अपने सेट ऑफ रूल्स बनाओ, जो चीज आपके लिए काम करेगी वो हो सकता है शायद मेरे लिए काम ना करे। Trading is a subjective, ऐसा मत सोचो कंप्लीटली जो मेरे लिए काम करे, जो मेरे दोस्त के लिए काम करे वही आपके लिए करेगी। आप अपनी प्रैक्टिस के अकॉर्डिंग, अपनी मेंटालिटी के अकॉर्डिंग, अपने माइंडसेट के अकॉर्डिंग, अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग वो चीज़ों को एनालाइज करो, फिर बताओ कि मेरा तीन परसेंट का डेली का लॉस है, ठीक है, तो मैं एक परसेंट पर ट्रेड लूंगा तो मुझे तीन ट्रेड मिलेंगे, हाफ परसेंट लूंगा तो मुझे छह ट्रेड मिलेंगे, मुझे कितना लेना चाहिए। और अगर उसके ऊपर आपने ट्रेड ली, वो आएगा आपको ओवर trading में। ओवर trading की वजह से आपको पता है आप क्या लगता है, कि आज मैंने लॉस करा सौ डॉलर का, पचास डॉलर का, भाई मुझे लॉस कैसे हो गया, मैं लॉस देख ही नहीं सकता, मुझे आज की आज रिकवर करना, एनी हाउ चाहे कुछ भी हो जाए। क्यों भाई, कल का दिन नहीं आएगा, कल ट्रेड नहीं करोगे, कल मार्केट बंद हो जाएगा, आप trading छोड़ रहे हो। जितना आप मार्केट से रिवेंज लेने की कोशिश करोगे, मार्केट डबल रिवेंज लेगा आपसे। आप रिकवर तो छोड़ो, आप डबल पैसा मार्केट को लेके आओगे और अकाउंट होगा खाली। अगर आप मेरी बात को रिलेट कर सकते हो तो नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में बता दो और वीडियो को लाइक करके मुझे बता दो क्या ये बात सही है, गलत है, आपने कितनी बार trading में चीज फेस करी है। और अगर आपको गोल्ड एंड फॉरेक्स सिग्नल्स चाहिए, फॉरेक्स डेली बेसिस के अपडेट्स, तो Telegram का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में पिन कॉमेंट में मिल जाएगा, जाके चेकआउट करना मत भूलना। बाकी इसके अलावा अगर आपको लगता है कि आपकी trading में स्ट्रैटेजी अच्छी नहीं है इसलिए लॉस होता है, then let me tell you, strategy सारे प्रॉफिट देती है, सारे लॉस देती है, ऐसा कोई भी स्ट्रैटेजी नहीं बनी है जो लॉसेज ना दे। It's all about mindset, it's all about psychology. आपको बस अपनी साइकोलॉजी पे काम करने की जरूरत है। अब क्वेश्चन आता है कि साइकोलॉजी कैसे हम सही कर सकते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट चीज इज मेडिटेशन. पता सबको होता है, करता कोई नहीं है, जो करेगा उसे रिजल्ट मिल जाएगा। मेडिटेशन करना स्टार्ट कर दो, चाहे डेली के 10 मिनट, 24 घंटे में से 10 मिनट, बस 10 मिनट भी नहीं, चलो 5 मिनट, 5 मिनट, 6 मिनट, 7 मिनट, 8 मिनट, 10 मिनट ऐसे बढ़ाओ, गारंटी लिख के ले लो, आपको रिजल्ट मिलेगा। खाली trading में नहीं, अपने रियल लाइफ में भी मिलेगा। आप 10 मिनट ऐसी रील स्क्रॉल करते हुए निकाल दोगे, 10 15 20 रील देख के, बस 10 मिनट दे दो अपने आप को, मुझे नहीं, अपने आप को। आपकी खाली trading की लाइफ नहीं, आपकी पर्सनल लाइफ में भी उसका काफ़ी कुछ रिजल्ट दिखेगा, बट एक दिन में नहीं। सर आपने बोला था मुझे रिजल्ट नहीं दिखा, मैंने 2 दिन करा, एक हफ्ता करा, एक महीना कम से कम करो, डेडिकेट हो गए 30 के 30 दिन, फिर आपको रिजल्ट दिखेगा। और अगर आप मेरी बात को रिलेट कर पा रहे हो तो मुझे एक बार कमेंट बॉक्स में जरूर बता दो, वीडियो को लाइक करके जरूर बता दो, और अपने उस सारे ट्रेडर दोस्तों के साथ शेयर करना है वीडियो जो trading में लॉस करता है, उसे शायद पता लगेगा कि क्यों लॉस करता है और क्या उसका सॉल्यूशन है। वीडियो पसंद आई तो लाइक कर दो, चैनल सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन प्रेस कर दो, और आपको इसके अलावा किस टॉपिक पे वीडियो चाहिए एक बार कमेंट करके जरूर बताना। Instagram Telegram का लिंक आपको नीचे मिल जाएंगे, मिस आउट मत करना। और आई होप सो जो भी मैंने पॉइंट्स बताए हैं, इन तीनों चारों पॉइंट्स पे आपने अगर फोकस करा, then mark my words, you will be in huge profit. जो आपकी लॉस मेकिंग जर्नी है वो एकदम से प्रॉफिट मेकिंग जर्नी में कन्वर्ट हो जाएगी। Trading is all about psychology, nothing about strategy. Mark my words, चाहे कोई कुछ भी बोले, कंप्लीटली साइकोलॉजिकल का ही गेम होता है।